नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 current affairs में। और आज हम 25 May 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने एमएसएमई क्षेत्र को पुनर्जीवित करने के लिए रीस्टार्ट कार्यक्रम शुरू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने रीस्टार्ट प्रोग्राम लॉन्च किया है। मतलब ये प्रोग्राम, इसमें क्या होगा, एमएसएमई सेक्टर्स को बूस्ट करना है, जिसमें क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना है और एमएसएमई सेक्टर को रिवाइव करना है। और इसलिए इन, इन, जो आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने 360 आइटम, मतलब 360 आइटम्स जो है, जो एमएसएमई के द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए हैं, उनको डायरेक्टली परचेज किया है और इसके जो पेमेंट्स होगी ना, वो 45 डेज़ के अंदर दे दी जाएगी। अगला क्वेश्चन, कौन सी जनजाति डी मार्ट के साथ सहयोग करके गिलोय को बाजारों तक ले जाने की योजना बना रही है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, कतकारी ट्राइब। आप इसके बारे में देख सकते हैं आगे। जो कतकारी ट्राइब्स है ना, ये हमारी यहाँ की है, ये महाराष्ट्र की ट्राइब है, ठीक है। और इनकी एक संस्था संस्था है आदिवासी एकात्मिक सामाजिक संस्था, जो क्या करती है, ग्लॉय और, और ग्लॉय से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना, इनको मार्केट में बेचती है। और अभी ना ग्लॉय की जो डिमांड्स है, इन्होंने अभी प्लान किया है कि ये क्या करेंगे, डी मार्ट के साथ अपने जो प्रोडक्ट्स हैं इनको ऑनलाइन और ज़्यादा बेचेंगे और अपनी जो रीच है मार्केट की वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएंगे। और गिलोय जो है वो एक मेडिसिनल प्लांट है, जो कि ट्रीट में, मतलब एक इलाज में काम आता है, जैसे वायरल फीवर, मलेरिया, मलेरिया और डायबिटीज़ के उपचार में यूज़ किया जाता है। और फार्मास्यूटिकल कंपनी में इनकी बहुत डिमांड रहती है। अब हम थोड़ा सा इस ट्राइब के बारे में जानते हैं, जिसका नाम है कटकारी ट्राइब, ठीक है। ये 75 हमारे पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उनमें से एक है। अब कोई भी, कोई भी ट्राइब जो होती है वो पी वी टी जी के अंदर कब आती है, जब ये चारों कंडीशंस होती हैं तब। या तो वो टेक्नोलॉजी को प्री एग्रीकल्चर लेवल पे करते हों, या फिर जो उनकी पॉपुलेशन है ना वो स्थिर हो गई है, या धीरे धीरे उनकी कमी आ रही है उनकी पॉपुलेशन में, और उनका जो लिटरेसी रेट है ना वो भी काफ़ी लो हो, और उनकी जो आजीविका है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो, तब वह पी वी टी जी के अंदर आती हैं ट्राइब्स। और आप याद रखना ये महाराष्ट्र की है और इनका एक प्रोग्राम भी है, एक्चुअली एक स्टोरी है इनकी जिसका नाम है Vandhan for Jaan and Jahan, the story of Shahapur Katkari tribes. ये शाहपुर की कतकारी ट्राइब्स की कहानी है। हाल ही में वादी रम घाटी समाचार में है, यह किस देश से देश में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जॉर्डन। जॉर्डन को आप मैप में भी देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए ये जॉर्डन है और यहाँ पे देखिए ये डेड सी है। और इसके जो नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में जानते हैं, ऊपर सीरिया है, इधर इसराइल है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सऊदी अरेबिया, और यहाँ पे एक स्ट्रेट ऑफ अकाबा है।
अब इसके बारे में जानते हैं एक्चुअली ये न्यूज़ में क्यों है। अभी क्या हुआ था, अभी कुछ सोलह मार्च के टाइम की बात है, जब एक मलयालम क्रू था जो अपनी एक मूवी थी जिसका नाम था अदादू अजी अजाजू वीथम, इस मूवी की शूटिंग के लिए ये लोग जॉर्डन गए थे और, और कोविड नाइन्टीन के बाद लॉकडाउन में ये वहाँ फंस गए थे। इसके बाद अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इन लोगों को दोबारा से इंडिया में वापस लाया गया है। अब हम वाडी रम के बारे में जानते हैं। वाडी रम जो है वो वैली ऑफ द मून के नाम से जाना जाता है। ये क्या है, जैसे जो जो वाडी है ना, वाडी एक अरेबिक टर्म्स है जिसका मतलब होता है वैली, और ये जो लार्जेस्ट वाडी है जॉर्डन के अंदर। अगला क्वेश्चन, किस संगठन ने अंटार्कटिका में बर्फ से विस्फोट होने वाले उच्च ऊर्जा कणों को एक फव्वारा खोजने में सफलता पाई है? इसका ऑप्शन है ऑप्शन बी नासा। आप इसे एक बार इंग्लिश में भी पढ़ लीजिए। Which organisation has succeeded in finding a fountain of high energy particles erupting from the ice in Antarctica? Option is B NASA. Actually यह न्यूज़ में इसलिए है, नासा के साइंटिस्ट ने अंटार्कटिका पर कॉस्मिक रेज को की अनोखी बारिश देखी है, जिससे उन्हें लगता है कि यह एक पैरेलल यूनिवर्स हो सकता है। एक्चुअली जो कॉस्मिक रेज की जो बारिश होती है वो अंतरिक्ष में होती है और यह हमारे आकाश आकाश में दिखती है। अब नासा के साइंटिस्ट जो अंटार्कटिका का एक प्रयोग कर रहे थे जिसमें उन्होंने गुब्बारे पर लगे रेडियो डिटेक्टर के आंकड़ों का अध्ययन किया जो मेनली अंटार्कटिका के लिए छोड़ा गया था। यह रेडियो डिटेक्टर उन कॉस्मिक रेज को पकड़ सकता है जो अंतरिक्ष से आकर अंटार्कटिका की बर्फ़ पर टकराकर रिफ्लेक्ट होकर ठंडी शुष्क हवा में लौट जाती हैं। और इस रेडियो डिटेक्टर का जो नाम है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अंटार्कटिक इम्पल्स ट्रांजिट एंटीना। और जो अभी इसने जो डिटेक्ट किया है उसने उन्हें ये डिटेक्ट किया है कि ये जो कॉस्मिक रेज हैं ये अंतरिक्ष से ना आकर ये अंटार्कटिका की बर्फ़ से आ रही हैं, बर्फ़ से या फिर ये कह सकते हैं उसके नीचे पृथ्वी से आ रही है, जिसकी वजह से उन्हें ये लग रहा है कि यहाँ पर जो है वो एक पैरेलल यूनिवर्स हो सकता है। और आप देख सकते हैं जो अनीटा फर्स्ट था वो लॉन्च हुआ था दो हज़ार छः सात में, और अनीटा जो हमारा फोर्थ है वो लॉन्च हुआ था दो, दो हज़ार सोलह में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने खेलों को खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है, मतलब इंडस्ट्री स्टेटस दिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मिजोरम। मिजोरम देश का देश का पहला राज्य है जिसने स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री स्टेटस का दर्जा दिया है। ठीक है, इससे क्या होगा, गवर्नमेंट इस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट भी कर सकेगी और एम्प्लॉयमेंट की जनरेशन जनरेट होंगे और क्या होंगे, जो इंडस्ट्री जो बन जाएगी तो इससे क्या होगा, जितने भी हमारे स्पोर्ट्स पर्सन हैं या फिर और भी लोग जो इस सेक्टर से रिलेटेड हैं वो अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करने में उन्हें मदद मिलेगी। और मिजोरम जो है has a pool of footballer playings, मतलब यहाँ पर फुटबॉल काफ़ी ज़्यादा खेली जाती है, यहाँ पे क्लब है मतलब, और ये लोग ना हॉकी और वेट लिफ्टिंग में भी इन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है।
अगला क्वेश्चन, आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट 2020-21 के अनुसार एलएएफ के तहत, मतलब लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के तहत रेपो रेट को, रेपो दर को 4.40% से घटाकर कितने कर, कितना कर दिया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 4%। मतलब मॉनेटरी पॉलिसी में रेपो रेट पहले था 4.40%, जिसे अब घटाकर कितना कर दिया गया, 4% कर दिया गया है। अब हम कुछ और भी रेट जानते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेपो रेट मैंने आपको बताई है 4.4 से कितना हो गया, 4%। और जो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट और बैंक रेट, मतलब एमएसएफ और बैंक रेट जो है वो पहले 4.65% था, जो कि अब कितना हो गया, कम हो गया 4.25%। और जो रिवर्स रेपो रेट है ये भी हमारा रिड्यूस्ड हुआ है, जो कि 3.75% था पहले, जो कि अब हो गया 3.35%। ये आप तीनों डेटा देख सकते हैं, repo rate 4.0%, bank rate और एमएसएफ कितना हो गया 4.25 और रिवर्स रेपो रेट हो गया 3.35%। और ये इसलिए किया गया ताकि मार्केट में लिक्विडिटी लाई जा सके। अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने लोगों को घर तक शाही लीची और जरदालू आम की आपूर्ति के लिए भारत के डाक विभाग के साथ हाथ मिलाया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बिहार। अब हम इसके बारे में जानते हैं क्योंकि ये इसलिए ऐसा किया गया है क्योंकि लॉकडाउन की वजह से और कोरोना वायरस स्प्रेड हो रहा है, तो जो मार्केट है इन सब की, जो शाही लीची और जरदालू मैंगो की जो मार्केट है वो काफ़ी ज़्यादा गिर गई है। तो इन सारी डिपार्टमेंट्स ने आपस में मिलकर ये डिसाइड किया है कि हम इन चीज़ों की ऑनलाइन डिलीवरी प्रोवाइड कराएंगे। और, और जो शाही लीची है ये हमारी शाही लीची जो मुजफ्फरपुर की है और जो जरदालू मैंगो है ये भागलपुर का है, ये दोनों बिहार के हैं और, और इन दोनों को ही जीआई टैग मिला हुआ है। अब कुछ और बिहार के जीआई टैग के बारे में जानते हैं। आप देख सकते हैं एप्पल क्यू खाटवा, मगनी पान, मगाई पान, जरदालू मैंगो, कटरानी राइस, शाही लीची, Bhagalpur silk, Madhubani painting, Sikki grass, Sujani embroidery और सिलियो खाजा। आप इन सबको यहाँ पे देख सकते हैं एक बार, ये सारे जीआई टैग हैं बिहार के। और आप एक बात याद रखिए कि जो बनारस का पान है इसको जीआई टैग नहीं मिला है, जबकि बिहार का जो पान है मगही पान, इसको जीआई टैग मिला है। और एक 2018 में यूपीएससी में क्वेश्चन आया था कि सुजानी एम्ब्रॉयड जिसे जीआई टैग मिला है, ये यूपीएससी में क्वेश्चन आ चुका है, आप इसे ध्यान रखिए, ये भी बिहार का ही जीआई टैग है। अगला क्वेश्चन, किस संस्थान ने एक आरामदायक फेस मास्क तैयार किया है जो लोगों को लंबे समय तक इसका इस्तेमाल करने के लिए प्रोत्साहित कर सकता है? इसका सही आंसर है option D, centre for nano and soft matter science.
अब इसके बारे में जानते हैं। देखिए अभी आपने मैंने बताया कि सी ई एन एस, जिसकी फुल फॉर्म है centre for nano soft and motor science, इन्होंने एक फेस मास्क बनाया जो कि काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, लॉन्ग टाइम तक इसे यूज़ कर सकते हैं। और फेस मास्क लगाकर आप इस फेस मास्क को लगाकर आप बात भी कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली हम फेस मास्क लगा के जब बात करते हैं तो बहुत अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, तो हम इस फेस मास्क के लंबे समय तक इसे लगा भी सकते हैं और ईजिली बात भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, किस स्टोर ने भारत में निर्मित उत्पादों को खरीदने और बेचने के लिए ऑर्डर माई ऐप लॉन्च किया है? यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इंग्लिश में ऑर्डर मी ऐप लॉन्च किया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पतंजलि। अब बाबा रामदेव की जो ब्रांड है पतंजलि, उन्होंने इंट्रो उन्होंने अनाउंस किया है कि वो एक ऐप लेकर आएंगे, मतलब एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लेकर आएंगे, जिसमें क्या होगा, जितने भी आयुर्वेदिक से रिलेटेड पतंजलि के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो सब अब ऑनलाइन मिलेंगे। और इसी के साथ साथ जितने भी उनके नेबरहुड आसपास के और भी स्टोर्स हैं जो अपने प्रोडक्ट्स को बेचना चाहती हैं वो भी इस स्टोर पे अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकती हैं। और ये क्या करेंगे, ये जितने भी प्रोडक्ट्स होंगे वो मेड इन इंडिया होंगे इसके अंदर। और ये कस्टमर जो है ये मतलब एक तरह से बढ़ावा है स्वदेशी गुड्स को कि आप ना अपने ही देश की चीज़ों को यूज़ करें। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की कितनी सेवाएं उमंग एप्लीकेशन में डाली गई हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सात सर्विसेज। आईएमडी डिपार्टमेंट है वो हमारा ministry of earth and science के अंदर आता है। और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए खुदुल पहल समाचार में है, यह किस राज्य से संबंधित है? और आप सभी इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.